प्रमुक्य साहित्य रचनाएं प्राचिन भारत की इधर रचना दिया हुआ है इधर रचनाकार दिया हुआ है और इधर विशेश तथी दिया हुआ है इसमें पहला है हर्श चरित्र खेक पुस्तक है प्राचिन भारत की जिसके रचना कह और इसमें किस बाप की जानकारी मिलती है इसमें हर्ष की उपलब्दियों का वर्णन मिलता है, तो हर्ष की उपलब्दियों का वर्णन किस बुक में मिलता है, तो हर्ष चरित नामक पुस्तक में मिलता है, एक जांज में ये बार बार पूछे जाने वाले प्रस्ण है, कि हर्ष चरित के लेखक कोन है, तो हर्ष चरित रची पॉस्तक की जानकारी मिलती है, इसके बाद मुद्राराक्षस के लेखक्स के लेखक जानकारी मिलती है इसके बाद आएंगे राज तरंगनी राज तरंगनी के लेखक है कलहन है और इसमें कस्मीर के राजवन्स की जानकारी मिलती है किस राजवन्स की जानकारी मिलती है कि कस्मीर के राजवन्स की जानकारी इसमें मिलती है इसके बाद है महावास से महावास के प्रित्वी राज रासों के लेख्रक है कभी चंद वरदाई है इसको चंद वरदाई कहा जाता है और प्रित्वी राज चोहान के बारे में जानकारी मिलती है पृत्वी राज रासों में मिलती है इसके बाद है अर्थ सास्त्र के लेखक है कौटिले और इसमें मौर्ज काल के बारे में जानकारी मिलती है इनको बिष्णो गुप्त भी कहा जाता है इनको बिष्णो गुप्त भी कहा जाता है इसके बाद अगला आएंगे मालविका अगनी मित्रम के लेखक है कालिदास है इसमें सुंग वन्स के बारे में जानकारी मिलती है और इसी बुक में मालविका और अगनी मित्र की प्रेम इसके बारे में भी जानकारी मिलती है इसके बाद नेक्स्ट है मिर्च कटिकम मिर्च कटिकम के जो लेखक है वो है सुद्रक है और इसमें गुफ्त कालिन समाज के बारे में जानकारी मिलती है तो हम लोग देख लिए हर्च सरित्र के लेखक हो गए बानवट अश्टा प्रत्वी राज रासों के लेखक हो गए चंदवरदाई इसके बाद अर्थ सास्त के लेखक हो गए कोटिल या विश्ण गुप्त कहेंगे इसके वाद मालविकागी मित्रम के लेखक काली दास और मिर्च कटिकम के लेखक हैं सुद्र के प्राचिन भारत के परमुक साहित रचनाई थी जो हर एक्जाम में बारबाच खुछे जाते हैं धन्यवाद आज इतना ही रहने दूशित